नमस्कार सभी को नमस्कार। आज का हमारा पाठ अतिथि तुम कब जाओगे लिखा है शरद जोशी जी ने, और इनका परिचय जो है यहाँ पर देखो, आप ये देख सकते हो, यहाँ पर परिचय दिया गया है। लेकिन आज हम इसका संक्षिप्त परिचय ही करेंगे कि इनका जन्म मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में हुआ था। इनकी प्रमुख कृतियों के नाम यहाँ पर प्रदान किए गए हैं, जैसे परिक्रमा, किसी बहाने और जीप पर सवार इल्लियाँ। उसके बाद आप ये बात देखिए कि शरद जोशी जी की भाषा अत्यंत सरल और सहज है। मुहावरों और हास्य परिहास का यहाँ पर हल्का स्पष्ट देखकर रचनाओं को रोचक बनाया है, यानी कि ये अपने जो भी लिखते हैं उसमें हल्की फुल्की भाषा में लिखा करते हैं। अब हम आ जाते हैं पाठ पर कि तुम कब जाओगे अतिथि। यहाँ पर वह अतिथि के आने से परेशान है, यानी कि मेहमान के आने से परेशान है। उनके घर में मेहमान जो आया है उससे वह दुखी हैं। और तुम जहाँ बैठे निसंकोच सिगरेट का धुआं फेंक रहे हो, उसके ठीक सामने एक कैलेंडर है। वह कैलेंडर जो है उसकी तारीखें बदल रहा हूँ। वह कहता है कि मैं उसकी तारीखें बदल रहा हूँ कि तुम कब जाओगे, मैं ये इंतज़ार कर रहा हूँ। तुम जानते हो कि अगर हिसाब लगाना आता है कि यह चौथा दिन है, तुम्हारे सतत आतिथ्य का चौथा भारी दिन, चार दिन हो चुके हैं उसको, और जाने की तुम्हारी कोई संभावना भी नज़र नहीं आ रही है। लाखों मील लंबी यात्रा करने के बाद वे दोनों एस्ट्रोनॉट्स भी इतने समय चांद पर नहीं रुके थे जितने तुम एक छोटी सी यात्रा कर मेरे घर आए हो। छोटी सी यात्रा पर तुम मेरे जो घर आए हो उतने दिन, मतलब उतने दिन तो चांद पर भी लोग नहीं रुके थे। तुम अपने भारी चरण कमलों की छाप मेरी ज़मीन पर अंकित कर चुके। तुम्हारे जो पैर हैं वो मेरे घर पे आए हैं और वो चरण कमल व्यंग्य जो है, इसमें व्यंग्य की भाषा का प्रयोग किया जा रहा है कि तुम मेरे घर पर आए हो, तुमने अपने पाँव मेरे घर में रखे हैं, तुमने मुझसे एक अंतरंग संबंध स्थापित कर लिया है, तुम मेरे घर में लगातार रह रहे हो, तुम मेरी काफ़ी मिट्टी खोद चुके हो। अब तुम जाओ अतिथि, कि हे मेहमान अब तुम जाओ। वह जाने की इच्छा कर रहा है। उस दिन जब तुम आए थे, अब आने की बात चल रही है कि आए तो क्या हुआ, तो मेरा हृदय आशंका से धड़क उठा था, यानी कि मैं बहुत घबरा गया था। और मेरी पत्नी ने तुम्हें सादर नमस्ते की थी और तुम्हारे लिए खाना भी दिया था। तुम्हें याद होगा कि दो सब्जियां और रायते के अलावा हमने मीठा भी बनाया था। मिठाई की बात की जा रही है कि जब अतिथि आया था तो उसके उत्साह और लगन में सब चीज़ें बना डाली थी, अच्छी मेहमा-, मेहमानबाजी उसकी की गई थी। अब क्या है, दूसरे दिन उन्हें लग रहा था कि चले जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हम तुमसे रुकने के लिए आग्रह करेंगे, मगर तुम नहीं मानोगे और एक अच्छे अतिथि की तरह चले जाओगे। लेखक ने यह सोचा था कि वो जल्दी ही चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दूसरे दिन भी तुम घर पर ही बने रहे और हमने अपनी पीड़ा पी ली और हम प्रसन्न रहे। ठीक है, चले जाएंगे, कोई बात नहीं, ऐसे सोच करके वो चुपचाप रहे। और फिर हमारे सत्कार का यह आखिरी छोर है, यानी हमारा हमने जो जितनी इज्जत तुम्हें दी है, मेहमानबाजी की है, वह हमारा अंतिम छोर है। उसके आगे हम और नहीं बढ़े। हम तुम्हें स्टेशन छोड़ने जाते, लेकिन तुम गए ही नहीं। वो कह रहा है कि हम आपको छोड़ने जाना चाहते थे, विदा करना चाहते थे, लेकिन तुम गए नहीं। मैं धोबी को कपड़े देना चाहता हूँ और ये सब स्थिति जो है बहुत बुरी हो चुकी है। यह आघात जो है अप्रत्याशित था, यानी सोचा नहीं था उसने। चोट इतनी मार्मिक है, बहुत बुरे तरीके से दुखी है वो ज़्यादा दिन मेहमान के रुकने से। तुम्हारे सामीप्य की बेला एकाएक यूं रबर की तरह खींची जाएगी कि तुम इतने दिन ठहर जाओगे, मुझे ऐसा लग रहा है, मुझे पता नहीं था, अनुमान नहीं था। पहली बार मुझे लगा कि अतिथि सदैव देवता नहीं होता, वह हमेशा देवता नहीं होता, मानव और थोड़े अंशों में राक्षस भी हो सकता है। यानी ज़्यादा दिन मेहमान रुके तो वह कैसा लगने लग जाता है, राक्षस के जैसा लगने लग जाता है। किसी लॉन्ड्री पर देते हैं, जल्दी धुल जाएंगे, मैंने कहा। मन ही मन एक विश्वास पल रहा था कि तुम्हें जल्दी जाना है। जल्दी जाने के इंतजार में उसने जल्दी से कपड़े धुलवा दिए। लेखक ने कहाँ है लॉन्ड्री, क्यों चलते हैं, मैंने कहा। अपनी सहज बनियान पर औपचारिक कुर्ता डालने लगा। कहाँ जा रहे हैं, पत्नी ने पूछा। तो इनके कपड़े लॉन्ड्री पर देने जा रहा हूँ, मैंने कहा। मेरी पत्नी की आंखें एकाएक इतनी बड़ी हो गई। आज से कुछ वर्ष पूर्व उनकी ऐसी आंखें देख मैंने अपने अकेलेपन की यात्रा समाप्त कर बिस्तर खोल दिया था। पर अब जब वे ही आंखें बड़ी होती हैं तो मन छोटा होने लगता है। वे इस आशंका और भय से बड़ी हुई थी कि अतिथि अधिक दिनों तक ठहरेगा, यानी कि पत्नी को भी अजीब लग रहा है जब अतिथि काफ़ी समय तक रुकता है घर पर, वो जाने का इंतज़ार कर रही है। और आशंका जो थी निर्मूल नहीं थी, यानी कि उन्हें जो लग रहा था कि अतिथि रुकेंगे वह सत्य सिद्ध हुआ। तुम नहीं जा रहे, लॉन्ड्री पर दिए कपड़े धुल कर आ गए और तुम यहीं हो। मेहमान को संबोधित कर रहा है कि तुम यहीं पर बने हुए हो, तुम्हारे भरकम शरीर से सलवटे पड़ी चादर बदली जा चुकी है और तुम यहीं हो। तुम्हें देखकर फूट पड़ने वाली मुस्कुराहट धीरे धीरे फी, फीकी पड़कर लुप्त हो गई है। ठहाकों के रंगीन गुब्बारे जो कल तक इस कमरे के आकाश में उड़ते थे वह दिखाई नहीं पड़ते हैं। यहाँ पर देखिए, वह कह रहा है कि हम तुम्हें देखकर हंसते थे, मुस्कुराते थे, अब वह भी ख़त्म हो गया है। शब्दों का लेन देन मिट गया है, चर्चा के विषय भी ख़त्म हो गए हैं। परिवार, बच्चे, नौकरी, फिल्म, राजनीति, रिश्तेदार, जितनी भी बातें हैं, सब बातें जो हैं हो चुकी हैं, उनका जिक्र हो चुका है और अब क्या है, केवल एक चुप्पी है। सौहार्द सेने सेने बोरियत में रूपांतरित हो रहा है। भावनाएं गालियों का स्वरूप ग्रहण करती जा रही हैं, पर तुम नहीं जा रहे हो कि अदृश्य गोंद से तुम्हारा व्यक्तित्व यहाँ चिपक गया है। मुझे लगता है कि तुम यहाँ चिपक कर रह गए हो। मैं इस भेद को सपरिवार नहीं समझ पा रहा हूँ। और प्रश्न उठ रहा है कि तुम कब जाओगे। बार बार सोच रहा है कि तुम कब जा रहे जा रहे हो, लेकिन वह जाने की कोशिश नहीं कर रहा है। अपने बिस्तर को गोला रूप प्रदान करते हो, गोलाकार कर देते हो तो हमें उपवास तक जाना होगा। तुम्हारे मेरे संबंध एक संक्रमण के दौर से गुजर रहे हैं। तुम्हारे जाने का यह चरम क्षण है। तुम जाओ ना अतिथि, कि तुम जा क्यों नहीं रहे हो, फिर से प्रश्न करते हैं। तुम्हें यहाँ अच्छा लग रहा है ना? मैं जानता हूँ दूसरों के यहाँ अच्छा लगता है। अगर बस चलता तो सभी लोग दूसरों के यहाँ रहते, पर ऐसा नहीं हो सकता है। अपने घर की महत्ता के गीत इसी कारण से गाए गए हैं। होम को इसी कारण स्वीट होम कहा गया है कि लोग दूसरों के घर की स्वीटनेस को काटने ना दौड़ें, यानी कि ज़्यादा दिन गेस्ट बन करके ना रहें। अपने खराटों के बीच से एक और रात गुंजायमान करने के बाद कल जो किरण तुम्हारे बिस्तर पर आगी आएगी वह तुम्हारे आगमन के बाद पांचवें सूर्य की परिचित किरण होगी। यानी तुम्हें आए हुए पाँच दिन हो चुके हैं और वह तुम्हें चूमेगी। तुम्हारे घर लौटने, तुम अपने घर जाने का निर्णय लोगे, समान पूर्ण निर्णय लोगे। मेरी सहनशीलता की वह अंतिम सुबह होगी। यानी मैंने तुम्हें काफ़ी सहन किया है, उसके बाद मैं स्टैंड नहीं कर सकूँगा और लड़खड़ा जाऊँगा। मेरा अतिथि, मैं सब जानता हूँ अतिथि देवता होता है, पर आखिर मैं भी मनुष्य हूँ। मैं कोई तुम्हारी तरह देवता नहीं हूँ। एक देवता और एक मनुष्य अधिक देर तक साथ नहीं रहते। देवता दर्शन दे करके लौट जाता है। तुम लौट जाओ अतिथि, इसी में तुम्हारा देवत्व सुरक्षित रहेगा। यानी अतिथि अगर जल्दी चला जाएगा तो लोग उसे देवता मानते रहेंगे, अन्यथा उसे देवता मानना बंद कर देंगे। यह मनुष्य अपनी वाली पर उतरे उसके पूर्व तुम लौट जाओ। यानी मनुष्य अपने आप जो उसके करना चाहता है वह करेगा, क्योंकि उसे बुरा लग रहा है अतिथि के आने पर, तो कहता है कि उफ तुम कब जाओगे अतिथि, हे भगवान तुम कब जाओगे। तो यहाँ पर अतिथि के काफ़ी समय पर तक रुकने से वह परेशान है। यहाँ पर देखिए प्रश्नोत्तर आ रहे हैं।
यहाँ पर प्रश्न है कि अतिथि कितने दिनों से लेखक के घर पर रह रहा है, कैलेंडर की तारीखें किस तरह फड़फड़ा रही हैं, इनके जवाब आपने मैंने शुरू में ही बताए थे आपको। पति पत्नी ने मेहमान का स्वागत कैसे किया, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से स्वागत किया था। उसके बाद देखिए दोपहर के भोजन को कौन कौन सी गरिमा प्रदान की गई, उन्होंने रायता भी बनाया, मीठा भी बनाया, पकवान बनाए। तीसरे दिन अतिथि ने क्या कहा, सत्कार की उष्मा समाप्त होने पर क्या हुआ। ये बड़े वाले प्रश्न हैं, पच्चीस से तीस शब्दों वाले। और फिर इसके बाद हमारे प्रश्न आ जाएंगे पचास से साठ शब्दों में। भाषा अध्ययन के प्रश्न आ जाएंगे कि दो दो पर्यायवाची लिखिए, इनके लिए हमने अलग से वीडियो बनाया है। इन प्रश्नोत्तर के लिए भी आपको अलग से वीडियो मिल जाएगा।